हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन में क्या गिवन दे रखा है? In the arrangement shown in the figure find the acceleration of each block, tension in the string and the reaction in the pulley. The string and the pulley are light, M one is greater than M two, neglect the friction. देखिए ये क्या क्वेश्चन में गिवन दे रखा है, इस क्वेश्चन को समझिएगा। ये मैंने इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पे पेस्ट कर लिया। देखिए ये हमारे पास सिस्टम गिवन दे रखा है। यहाँ पे इस तरीके से एक नीचे की ओर force लगेगा, that is M two जी, और इस तरीके से यहाँ पे force लगेगा एम वन जी। आप लोगों को क्वेश्चन में गिवन दिया गया है कि M one is greater than M two. जब एम वन अगर बड़ा है तो एम वन जी, ये जो एम वन जी है वो एम टू जी से बड़ा होगा। एम वन जी इस ब्लॉक को या इस सिस्टम को नीचे की ओर खींचना, इस तरफ खींचना चाहेगा और ये एम टू जी इसको अपोज करना चाहेगा, ठीक है। तो अब इन दोनों में से एम वन जी बड़ा है एम टू जी से, तो ये सिस्टम जो है ये नीचे जाएगा, ये ऊपर जाएगा। तो इसका मतलब ये वाला ब्लॉक ऊपर की ओर एक्सेलरेट करेगा, ये वाला ब्लॉक नीचे की ओर एक्सेलरेट करेगा। अब बात आती है कि एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम क्या होगा। तो एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम होगा M one G minus M two G divided by M one plus M two, that is M one minus M two bracket में G divided by M one plus M two. This is the acceleration of the system, ठीक है। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना, क्योंकि ये सारा सिस्टम जो है लाइट दे रखा है and neglect the friction in pulley, तो ये जो पुली के अंदर जो फ्रिक्शन नहीं है, तो जो ये जो रोप है, ये जो रोप है इस पुली के ऊपर स्लिप करेगी इस तरीके से, पुली रोटेट नहीं करेगी, पुली के ऊपर ये स्लिप करेगी, ठीक है। तो एम वन जी नीचे ए एक्सेलरेशन से जाएगा और एम टू जी ऊपर ए एक्सेलरेशन से जाएगा, ठीक है। अब <clears throat> हमें क्या करना है, टेंशन फाइंड आउट करना है स्ट्रिंग के अंदर। तो मैंने क्या करा, इसमें टेंशन टी मैंने मान लिया और यहाँ पे भी टी टेंशन, यहाँ पे भी टी टेंशन और यहाँ पे भी टी टेंशन, मैंने फ्री बॉडी डायग्राम बना लिया। अब देखिए अगर आप लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पे दो बॉडी हो सकती हैं। मैं किसी भी एक बॉडी के थ्रू, अ, मैं यहाँ पे टेंशन निकाल सकता हूँ। तो मैंने निक-, मान लिया कि ये एम वन बॉडी को मैंने कंसिडर कर लिया, ये एम वन बॉडी और इसके ऊपर टी टेंशन ऊपर की ओर लग रहा है, टी टेंशन, और नीचे की ओर एम वन जी लगेगा, नीचे की ओर ये एक्सेलरेट कर रहा है। इसका मतलब नीचे की ओर एक्सेलरेट कर रहा है, इसका मतलब ये जो एम वन जी है वो टेंशन से ज़्यादा बड़ा है। इसका मतलब हम इक्वेशन लिख सकते हैं M one G minus T is equal to M one into A. अब देखिए टेंशन हमें निकालना है और एक्सेलरेशन की वैल्यू ये हमें गिवन दे रखी है, तो यहाँ से हम एक्सेलरेशन की वैल्यू लिख देते हैं, that is M one minus M two by M one plus M two into G, और ये हो जाएगा M one G minus T. अब यहाँ पे देखिए मेरे को टेंशन निकालना है, तो ये एम वन जी इधर आ गया और ये वाली टर्म मैं इधर ले आऊँगा और ये वाली टर्म मैं इधर ले आऊँगा, तो यहाँ हो जाएगा M one M one minus M two divided by M one plus M two into G that is equal to T. अब इसको सॉल्व करता हूँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एम वन जी और ब्रैकेट में मैंने लिखा M one plus M two, ये एलसीएम लेके सॉल्व करना, M one M one minus M two G divided by M one plus M two that is equal to tension. अब अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखें तो यहाँ पे मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, एम वन जी को अंदर वाली टर्म से मल्टीप्लाई करता हूँ। जब मैं एम वन के साथ मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो M one square G plus M one M two G M one square G minus और minus minus plus M two M one G ये आएगा divided by M one plus M two और that is equal to tension. अब अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये वाला पॉइंट, ये वाला और ये वाला आपस में एक दूसरे से कट जाएंगे क्योंकि दोनों वैल्यू सेम है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। और अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखें इस चीज़ को और इस चीज़ को, तो ये दोनों वैल्यू सेम है, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ two M one M two G, ये वैल्यू पॉजिटिव है दोनों, तो two M one M two plus two M one M two G divided by M one plus M two, this is the tension force in the string. तो मैं ये लिख देता हूँ this is tension in string, ये टेंशन हो गया और ये हमारा एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम हो गया। बट आप लोगों से क्वेश्चन में ये भी पूछा गया है, क्वेश्चन में बोला गया है कि एक्सेलरेशन फाइंड आउट करिए ईच ब्लॉक का, तो ईच ब्लॉक का एक्सेलरेशन हम लोगों ने फाइंड आउट कर लिया, tension in string find out कर लिया, रिएक्शन इन द पुली, तो पुली के ऊपर क्या रिएक्शन लगेगा इस चीज़ को हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए इस चीज़ के लिए देखिए यहाँ पे ये मैंने पुली बना लिया और यहाँ पे टेंशन टी लग रहा है और ये यहाँ पे भी टेंशन टी लग रहा है और यहाँ पे से एक स्ट्रिंग कनेक्टेड है, यहाँ पे टी डैश लग रहा होगा जो कि टू टी, तो ये रिएक्शन force और ये सीलिंग है, ये सीलिंग मैंने मान लिया, ये हमारा सीलिंग है, तो यहाँ पे भी टी डैश लग रहा होगा। और ये क्योंकि हमारे पास ये जो पुली है, ये जो पुली है नीचे की ओर टू टी, एक टी ये, एक टी ये, टू टी force से लग रहा है और ऊपर की ओर टी डैश force लग रहा है। तो टी डैश की वैल्यू टू टी के बराबर इसलिए हो जाएगी क्योंकि पुली कहीं मूव नहीं कर रही, ना तो नीचे जा रही है ना ही ऊपर जा रही है, बैलेंस कर रही है। मतलब कि इस वाले स्ट्रिंग में जो force लगेगा वो इस वाले फोर्सेज को बैलेंस कर लेगा, that is to T. तो जो हमारा जो T dash, reaction force, reaction force on ceiling है ना, ceiling that is equal to क्या हो जाएगा, टू टी। इसकी वैल्यू हम लोगों ने मानी थी T dash, that is T dash, और इसकी वैल्यू हो जाएगी टू टी के बराबर। तो टू इंटू टी की वैल्यू हमारी हो जाएगी two M one M two G divided by M one plus M two, that is equal to यहाँ आ जाएगा four M one M two G divided by M one plus M two. ये हमारा टी डैश force लगेगा। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है। Thanks.